Hello friends, welcome to our channel TechGuruji. जैसा कि आपको पता है, nishtha FLN 3.0 की जो ट्रेनिंग है वो अक्टूबर माह से शुरू हो चुकी है और हर माह आपको लगभग दो ट्रेनिंग मॉड्यूल करने को मिलते हैं। तो अक्टूबर माह के जो ट्रेनिंग मॉड्यूल हैं वो आपने कंप्लीट कर लिए होंगे और इस वीडियो के ज़रिए हम जो मॉड्यूल नंबर तीन और मॉड्यूल नंबर चार है उसकी जो प्रश्नोत्तरी है उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इसके अंदर हम लगभग 40 प्रश्नों को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। वैसे आपको जो प्रश्नोत्तरी है उसमें आपको 20 प्रश्न देखने को मिलेंगे, लेकिन अगर आप उसको दूसरे प्रयास में करने की कोशिश करें तो आप देखेंगे कि उसमें जो प्रश्न है वो बदल जाते हैं। तो हम लगभग जो 40 प्रश्नों का जो पूल है उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, जिससे आपकी जो प्रश्नोत्तरी है उसके लगभग सभी प्रश्नों के उत्तर आपको मिल जाएंगे। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ वीडियो को शेयर कर दें और लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो आइए जो आज की वीडियो है उसे हम यहाँ पर शुरू कर लेते हैं। तो आप देख रहे होंगे जो हमारी आज की जो वीडियो है वो मॉड्यूल नंबर तीन, बच्चों की सीखने की प्रक्रिया को समझना, बच्चे कैसे सीखते हैं इसको समझने के जो प्रक्रिया है उसके बारे में हम यहाँ पर प्रश्नोत्तर डिस्कस करेंगे। तो उसका जो प्रशिक्षण का जो लिंक है वो मैं आपको वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। साथ साथ अगर आप दीक्षा ऐप पर किस तरीके से इस ट्रेनिंग को ज्वाइन करें ये आपको समझना है तो उसका वीडियो लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आप, आप हमारे अगर व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो जो आज की वीडियो है उसका जो पहला प्रश्न है उसे हम यहाँ पर शुरू कर लेते हैं। तो Nishtha F L N training 3.0 module number तीन, बच्चों की सीखने की प्रक्रिया को समझना, बच्चे कैसे सीखते हैं, इसकी जो प्रश्नोत्तरी है उसके हम हिंदी में यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं। तो इसको सभी प्रदेशों के जो शिक्षक हैं वो इसको देखकर समझ सकते हैं। तो प्रश्न क्रमांक एक, बच्चों की रुचियां जानना, इसके अंतर्गत कौन सी रुचियां आती हैं? तो इसके जो ऑप्शंस हैं वो है सृजनात्मक रुचि और संभावित रुचि, दूसरा पहले से मौजूद रुचि और बाहर खेले जाने वाले खेलों में रुचि, तीसरा पहले से मौजूद रुचि और अतीत की रुचियां, चौथा पहले से मौजूद रुचि और संभावित रुचि। तो इसका जो सही उत्तर है वह है पहले से मौजूद रुचि और संभावित रुचि। अगले प्रश्न पर बढ़ लेते हैं। प्रश्न क्रमांक दो, गतिविधि रुचि क्षेत्र के सही उदाहरण क्या हैं? पहला स्वच्छता सुरक्षा पौष्टिक आहार, दूसरा खेल घर के भीतर घर के बाहर, तीसरा कला खोज ब्लॉक संगीत, या चौथा पशु पौधे पक्षी। तो इसका जो सही उत्तर है वो है कला खोज ब्लॉक संगीत।
प्रश्न क्रमांक तीन, सृजनात्मक बुद्धि का अर्थ है। तो इसके जो ऑप्शंस हैं, पहला, नवीन और अपेक्षित तरीकों से विचारों और समस्याओं को संबोधित करना। दूसरा, विचारों और समस्याओं को संबोधित करना। तीसरा, दूसरों की सहमति से मुद्दों और चिंताओं को संबोधित करना। या चौथा, प्राय अपेक्षित तरीके से विचारों और समस्याओं को संबोधित करना। तो जो इसका सही उत्तर है वह है नवीन और अपेक्षित तरीकों से विचारों और समस्याओं को संबोधित करना। प्रश्न क्रमांक चार, बच्चों के सीखने में शिक्षक की क्या भूमिका होनी चाहिए? तो प्रश्न इसके जो उत्तर हैं वो है लगभग देखभाल करने वाला, वाली बनना, दूसरा सहभागी बनना, तीसरा नज़र रखना या चौथा सहायक बनना। तो जो इसका सही उत्तर है वह है सहायक बनना। अगला प्रश्न है, बच्चों की आवश्यकताओं का अनुमान लगाने के तीन तरीकों के क्या नाम है? पहला, बच्चों की रुचियां जानना, पसंद जानना, परिवार की पृष्ठभूमि जानना। दूसरा, बच्चों का मित्र जानना, पसंद जानना, सीखने की शैली जानना। तीसरा, बच्चों की रुचियां जानना, स्वास्थ्य की जानकारी, सीखने की शैली जानना। या चौथा, बच्चों की रुचियां जानना, पसंद जानना, सीखने की शैली जानना। तो इसका सही उत्तर है बच्चों की रुचियां जानना, पसंद जानना, सीखने की शैली जानना। अगला प्रश्न है, अधिकतर बच्चों की सीखने की पसंद को क्या प्रभावित करता है? तो इसके ऑप्शंस हैं, पहला, परिवार और स्कूल में पीने के पानी की सुविधा। दूसरा, मस्तिष्क का रुझान, जेंडर और निजी अनुभव। तीसरा, साथी और पड़ोसी। या चौथा, स्कूल की यूनिफॉर्म। तो जो इसका सही उत्तर है वह है मस्तिष्क का रुझान, जेंडर और निजी अनुभव। अगला प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक सात, चिंतनशील बनने से बच्चों को कैसे मदद मिलती है? तो इसके ऑप्शंस हैं, जो सीखा है उसका प्रदर्शन करके, दूसरा बुद्धिमान बनकर, तीसरा शिक्षक का ध्यान आकर्षित करके, या चौथा नई परिस्थितियों और अनुभवों के प्रबंधन के लिए पूर्व अनुभव का प्रयोग करके। जो इसका सही उत्तर है वह है नई परिस्थितियों और अनुभवों के प्रबंधन के लिए पूर्व अनुभव का प्रयोग करके। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या आठ, सीखने के अनुभव शुरू करने से पहले शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो इसके जो ऑप्शंस हैं वह है शांत रहने को कहें, दूसरा बच्चों को स्कूल में समय के पाबंद रहने को कहें, तीसरा बच्चों की सीखने की आवश्यकता का पता लगाएं, या चौथा उपस्थिति लें। तो इसका सही उत्तर है बच्चों की सीखने की आवश्यकता का पता लगाएं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या नौ, कक्षा के बाहर के वातावरण तक पहुंचा स्वयं करने का अनुभव किस प्रकार की बुद्धिमत्ता को प्रोत्साहित करने तो इसके जो ऑप्शंस हैं, व्यवहारिक बुद्धिमत्ता, दूसरा समीक्षात्मक बुद्धिमत्ता, तीसरा सृजनात्मक बुद्धिमत्ता या चौथा संविदात्मक बुद्धिमत्ता। तो इसका सही उत्तर है वह है समीक्षात्मक बुद्धिमत्ता। अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक दस, एक बार बच्चों की सीखने की आवश्यकताओं की खोज करने के बाद शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो इसके ऑप्शंस हैं, सीखने की योजना का निर्देशात्मक प्रक्रिया बनाएँ, दूसरा बच्चों को बैठाएँ, तीसरा साप्ताहिक अनुसूची बनाएँ या चौथा सामग्री एकत्र करें। इसका सही उत्तर है वह है सीखने की योजना का योजना या निर्देशात्मक प्रक्रिया बनाएँ। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या ग्यारह, बच्चे समग्र रूप से सीखते हैं का क्या अर्थ है? इसके ऑप्शंस हैं, बच्चे सभी प्रकार के स्रोतों से जानकारी ग्रहण करते हैं, दूसरा बच्चे खेलते हैं और आनंद लेते हैं, तीसरा बच्चे वस्तुओं और घटनाओं का अनुभव लेते हैं या चौथा बच्चे सब कुछ सीखते हैं। तो इसका जो सही उत्तर है वह है बच्चे सभी प्रकार के स्रोतों से जानकारी ग्रहण करते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक बारह, बच्चों की आवश्यकताओं का अनुमान लगाने के कितने तरीके हैं? तो इसके जो ऑप्शंस हैं वह है एक, दूसरा चार, तीसरा दो या चौथा तीन। तो इसका जो सही उत्तर है वह है तीन। प्रश्न संख्या तेरह, कक्षा में कितने प्रकार के परस्पर संवाद होते हैं? तो इसके ऑप्शंस हैं पहला चार, दूसरा तीन, तीसरा एक या चौथा दो। तो इसका सही उत्तर है तीन। प्रश्न संख्या चौदह, बच्चों को सीखने के पूर्व ज्ञात अनुभव कैसे प्राप्त होते हैं? तो इसके ऑप्शंस हैं, प्रश्न संख्या चौदह के ऑप्शंस हैं, पहला विरासत से, दूसरा परिवार की परंपरा से, तीसरा प्रतिदिन के अनुभव जिनका बच्चे सामना करते हैं, या चौथा अभिभावक के दृष्टिकोण से। जो इसका सही उत्तर है वह है प्रतिदिन के अनुभव जिनका बच्चे सामना करते हैं। तो अगला जो प्रश्न है वह है प्रश्न संख्या पंद्रह, सक्रिय और ऑटोनोमस छात्र बनने के लिए बच्चों को क्या करना चाहिए? तो जो इसके ऑप्शंस हैं वह है चंचल या चप्पल बंद कर, दूसरा जिज्ञासु पहल करने वाले आत्मविश्वास खोजी प्रवृत्ति के और चिंतनशील बनकर, तीसरा प्रतिदिन स्कूल जाकर या चौथा शिक्षक को ध्यानपूर्वक सुनकर। इसका जो सही उत्तर है वह है जिज्ञासु पहल करने वाले आत्मविश्वास खोजी प्रवृत्ति के और चिंतनशील बनकर। प्रश्न क्रमांक सोलह, कला के द्वारा सीखने के सही उदाहरण क्या हैं? तो इस जो इसके ऑप्शन हैं वह है आकार बना बनाना और गत्यात्मक पैटर्न की पहचान करना, दूसरा कला के तरीके को देखना, तीसरा चित्र पठन या चौथा चित्र तस्वीर खींचना। जो इसका सही उत्तर है वह है आकार बनाना और गत्यात्मक पैटर्न की पहचान करना। तो अगला जो हमारा प्रश्न है वह है प्रश्न संख्या सत्रह, सीखने की प्रक्रिया का केंद्र कौन होता है? तो जो प्रश्न संख्या सत्रह है उसके ऑप्शंस हैं पहला स्कूल, दूसरा शिक्षक, तीसरा साथी समूह या चौथा बच्चे। तो जो इसका सही उत्तर है वह है बच्चे। प्रश्न संख्या अठारह, करके सीखने का अनुभव का क्या अर्थ है? तो जो इसके ऑप्शंस हैं वह हैं आंख हाथ का समन्वय स्थापित करना, दूसरा करके सीखना, तीसरा मिट्टी से आकृतियां बनाना या चौथा सूक्ष्म मांसपेशियों के प्रयोग वाली गतिविधि करना। तो जो इसका सही उत्तर है वह है करके सीखना। प्रश्न संख्या 19, पहले से मौजूद रुचि में क्या शामिल है? इसके ऑप्शंस हैं पहला बच्चे का बाहर खेले जाने वाले खेलों में बहुत रुचि या विशेष लगाव, दूसरा बच्चों का किसी चीज़ या विचार के बारे में पुराना विश्वास, या तीसरा किसी चीज़ में अत्यधिक रुचि विशेष लगाव, या चौथा बच्चों को किस, किसी चीज़ का अतीत में हुआ अनुभव। तो जो इसका सही उत्तर है वह है किसी चीज़ में अत्यधिक रुचि विशेष लगाव। प्रश्न संख्या 20, जो बच्चे बहुत प्रश्न पूछते हैं वह कैसे हो सकते हैं? पहला प्रसन्न, दूसरा तंग करने वाले, तीसरा उबाऊ या चौथा जिज्ञासु। तो जो बच्चे बहुत प्रश्न पूछते हैं वह जिज्ञासु होते हैं। इसका जो सही उत्तर है वह है जिज्ञासु। प्रश्न संख्या 21 पर बढ़ने से पहले हम लगभग अपनी जो प्रश्नोत्तरी है उसके आधे रास्ते तक पहुंच चुके हैं और लगभग इन प्रश्नों में से लगभग आपको अपनी प्रश्नोत्तरी में लगभग आधे से ज़्यादा प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। तो जो बाकी प्रश्न हैं उन्हें हम आगे अभी इस वीडियो के जरिए डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक हमारा जो चैनल है उसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी कर दें ताकि वो भी अपनी जो प्रश्नोत्तरी है उसे पूर्ण कर सकें। साथ ही साथ इस वीडियो से संबंधित आपका अगर कोई सुझाव है या आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो आइए अगले प्रश्न, प्रश्न संख्या 21 पर बढ़ लेते हैं। प्रश्न क्रमांक 21, संभावित रुचि में क्या शामिल है? तो जो इसके ऑप्शंस हैं वह है किसी ऐसी चीज में रुचि जिसके बारे में बच्चा जानता नहीं है, शायद तब जान जाए तो उसमें ही रुचि हो जाए। दूसरा, जिस रुचि से बच्चे छुटकारा पाना चाहते हैं उसमें रुचि। तीसरा, ऐसी रुचि जिसे बच्चे दूसरे बच्चों में स्थानांतर स्थानांतरित करना चाहते हैं। या चौथा, ऐसी रुचि जिसे बच्चे छिपाना चाहते हैं। तो जो इसका सही उत्तर है वह है किसी ऐसी चीज में रुचि जिसके बारे में बच्चा जानता नहीं है, शायद तब जान जाए तो उसमें ही रुचि हो जाए।
प्रश्न संख्या 22 पर हम बढ़ लेते हैं। तो प्रश्न संख्या 22 है, हमारे पास कितनी इंद्रियाँ हैं? तो इसके ऑप्शंस हैं, पहला सात, दूसरा पाँच, तीसरा तीन या चौथा चार। तो इसका जो सही उत्तर है वह है पाँच। हमारे पास पाँच इंद्रियाँ हैं। प्रश्न संख्या तेईस, बच्चे बेहतर कब सीखते हैं? इसके ऑप्शंस हैं, जब अपनी चीज़ें दूसरों के साथ साझा करते हैं, जब यह शिक्षक की बात सुनते हैं, तीसरा जब स्वयं करके सीखने में युक्त रहते हैं, या चौथा जब स्कूल समय से पहुँचते हैं। तो जो इसका सही उत्तर है वह है जब स्वयं करके सीखने में युक्त रहते हैं। प्रश्न क्रमांक चौबीस है, बड़ों के साथ परस्पर संवाद का क्या अर्थ है? तो जो इसके ऑप्शंस हैं वह है बड़े बच्चों से बात करें, दूसरे अभिभावक और शिक्षक स्वयं बच्चों के साथ मिलकर सीखने की प्रक्रिया में बच्चों की सहायता करें, तीसरा बच्चे शिक्षक और अभिभावक के निर्देशों का पालन करें, या चौथा बच्चे शिक्षक और अभिभावक के साथ बैठे हैं। तो जो इसका सही उत्तर है वह है अभिभावक और शिक्षक स्वयं बच्चों के साथ मिलकर सीखने की प्रक्रिया में बच्चों की सहायता करें। अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक 25, सीखना क्या है? इसके ऑप्शन हैं एक तरफा संवाद, दूसरा खेलना, तीसरा एक सक्रिय सहयोग और पूर्ण सामाजिक प्रक्रिया है, या चौथा किताबें पढ़ना। तो जो इसका सही उत्तर है वह है एक सक्रिय सहयोग, पूर्ण और सामाजिक प्रक्रिया है। प्रश्न क्रमांक 26, गतिविधि क्षेत्रों का मुख्य उद्देश्य क्या है? पहला शांत बैठना, दूसरा अपनी पसंद की गतिविधि में खेलना और भाग लेना, तीसरा देर तक खड़े रहना, या चौथा विश्राम करना। तो जो इसका सही उत्तर है वह है अपनी पसंद की गतिविधि में खेलना और भाग लेना। प्रश्न क्रमांक 27, कक्षा में तीन प्रकार के परस्पर संवाद कौन-कौन से हैं? पहला साथियों के साथ परस्पर संवाद, परिवार के साथ परस्पर संवाद और वस्तु या सामग्री के साथ परस्पर संवाद। दूसरा साथियों के साथ, पड़ोसियों के साथ और वस्तु या सामग्री के साथ परस्पर संवाद। तीसरा साथियों के साथ परस्पर संवाद, बड़ों के साथ परस्पर संवाद और वस्तु या सामग्री के साथ परस्पर संवाद। या चौथा स्वयं के साथ, बड़ों के साथ और वस्तु सामग्री के साथ परस्पर संवाद। तो जो इसका सही उत्तर है वह है साथियों के साथ परस्पर संवाद, बड़ों के साथ परस्पर संवाद और वस्तु या सामग्री के साथ परस्पर संवाद। प्रश्न क्रमांक 28, बच्चों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए गतिविधि क्षेत्र की मुख्य विशेषता क्या है? इसके ऑप्शन हैं बड़ा हो, कक्षा में हर तरफ से बहुत में हो, कोने में स्थित हो, या चौथा बच्चों की पहुंच से परे हो। तो जो इसका सही उत्तर है वह है कक्षा में हर तरफ से बहुत में हो। प्रश्न क्रमांक उनतीस, सबसे अधिक सीखना कब होता है? पहला, जब बच्चे हंसते हैं। दूसरा, जब सीखने में सभी इंद्रियों का उपयोग या भागीदारी हो। या तीसरा, जब कक्षा में सभी बच्चों उपस्थित होते हैं। या चौथा, जब निर्धारित दिनचर्या का पालन होता है। तो इसका जो सही उत्तर है वह जब सीखने में सभी इंद्रियों का उपयोग या भागीदारी हो। प्रश्न क्रमांक तीस, सीखने के तरीके जानने जानना से हम क्या समझते हैं? पहला, परिवार में की पसंद। दूसरा, निजी पसंद। तीसरा, व्यवहारिक पसंद। या चौथा, स्कूल की पसंद। तो जो इसका सही उत्तर है वह है निजी पसंद। प्रश्न क्रमांक इकतीस, पांचों इंद्रियों के नाम क्या हैं? तो जो हमारी पांचों इंद्रिय हैं उनके नाम क्या क्या हैं? पहला ऑप्शन बोलना, स्वाद, स्पर्श, सूंघना, सुनना। दूसरा देखना, स्वाद, खाना, सूंघना, सुनना। तीसरा देखना, स्वाद, स्पर्श, सूंघना, सोचना। या चौथा देखना, स्वाद, स्पर्श, सूंघना, सुनना। तो जो इसका सही उत्तर है वह है देखना, स्वाद, स्पर्श, सूंघना या सुनना। प्रश्न क्रमांक बत्तीस, जानकारी प्राप्त करने के चार साधन क्या हैं? पहला दृश्य, श्रव्य, पढ़ना और स्पर्श। दूसरा दृश्य, श्रव्य, गति संवेदी और स्पर्श। तीसरा दृश्य, लेखन, गति संवेदी और स्पर्श। या चौथा दृश्य, श्रव्य, गति संवेदी, मौखिक। तो इसका सही उत्तर है वह है दृश्य, श्रव्य, गति संवेदी और स्पर्श। प्रश्न क्रमांक तैतीस, उच्च श्रेणी की बुद्धि लब्धि वाले उच्च श्रेणी की बुद्धि वाले बच्चों का क्या अर्थ है? पहला जानकार, दूसरा गणित गणित में निपुण, तीसरा अक्सर विविध प्रकार से सोचने वाला या चौथा योग्य। जो इसका सही उत्तर है वह है अक्सर विविध प्रकार से सोचने वाला। प्रश्न क्रमांक चौंतीस, N P N C S 2005 का पूर्ण रूप क्या है? पहला नेशनल क्लासरूम फ्रेमवर्क 2005, दूसरा नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005, तीसरा नरेटिव करिकुलम फ्रेमवर्क 2005, चौथा नेशनल कॉग्निटिव फ्रेमवर्क 2005। तो इसका सही उत्तर है वह है नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005। प्रश्न क्रमांक 35, बच्चे के अलग अलग सीखने के तरीके और सीखने की गति किसके फलस्वरूप होती है? पहला पारिवारिक पृष्ठभूमि, दूसरा साथियों का प्रभाव, तीसरा सामाजिक आर्थिक स्थिति या चौथा जानकारी ग्रहण करने पर स्थित स्थिति की समीक्षा करने और निर्णय लेने के तरीके। जो इसका सही उत्तर है वह है जानकारी ग्रहण करने पर स्थिति की समीक्षा और करण और निर्णय लेने के तरीके। प्रश्न क्रमांक 36, कक्षा के बाहर के वातावरण तक पहुंच और स्वयं करने का अनुभव किस प्रकार की बुद्धिमत्ता को प्रोत्साहित करता है? पहला, व्यवहारिक बुद्धिमत्ता। दूसरा, संवेगात्मक बुद्धिमत्ता। तीसरा, समीक्षात्मक बुद्धिमत्ता। या चौथा, सृजनात्मक बुद्धिमत्ता। जो सही उत्तर है वह है समीक्षात्मक बुद्धिमत्ता। प्रश्न क्रमांक सैंतीस, सामूहिक पसंद का क्या अर्थ है? पहला, बड़े और छोटे समूह में परस्पर संवाद। दूसरा, किसी विशेष परस्पर संवाद को प्राथमिकता देना, जैसे अकेले कार्य करना, साथी के साथ कार्य करना, बड़े छोटे समूह में कार्य करना। तीसरा, केवल बड़े समूह में परस्पर संवाद। या चौथा, केवल छोटे समूह में परस्पर संवाद। जो इसका सही उत्तर है वह है किसी बड़े, किसी विशेष परस्पर संवाद को प्राथमिकता देना, जैसे अकेले कार्य करना, साथी के साथ कार्य करना, बड़े छोटे समूह में कार्य करना। जो प्रश्न क्रमांक अड़तीस है, गतिविधि क्षेत्रों का मुख्य उद्देश्य क्या है? पहला, अपनी पसंद की गतिविधि में खेलना और भाग लेना। दूसरा, देर तक खड़े रहना। तीसरा, शांत बैठना। या चौथा, विश्राम करना। तो जो इसका सही उत्तर है वह है अपनी पसंद की गतिविधि में खेलना और भाग लेना। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या उनतालीस, सामग्री के साथ परस्पर संवाद का क्या अर्थ है? पहला, सीखने खेलने की सामग्री पर कहानी और कविता की रचना करना। दूसरा, बच्चों के पास बोलने वाले खिलौने होना जैसे गुड़िया आदि। तीसरा, बच्चों का विभिन्न प्रकार की सीखने खेल सामग्री के साथ संलग्न होना। या चौथा, बच्चों का सीखने खेलने की सामग्री खरीदना। जो इसका सही उत्तर है वह है बच्चों का विभिन्न प्रकार की सीखने खेल सामग्री के साथ संलग्न होना। और इस प्रश्नोत्तरी का जो आखिरी प्रश्न है, प्रश्न संख्या चालीस, उसे हम देख लेते हैं। प्रश्न क्रमांक चालीस है, बच्चों के वर्तमान स्कूल कार्य और भविष्य के शैक्षिक आजीविका के लक्ष्य के बीच में संबंध कब देखा जाता है? तो पहला ऑप्शन है जब बच्चे दो दिन का कार्य समय से पूरा कर लेते हैं। दूसरा, बच्चे जब बच्चे उस काम में शामिल होते हैं और जिसमें उन्हें आनंद आता है। तीसरा, जब बच्चों को कार्य सौंपा गया है और उस बच्चे उसमें शामिल होते हैं। या चौथा, जब बच्चे उस काम में शामिल होते हैं जिसे प्राथमिकता देकर पूरा करने की आवश्यकता है। तो जो उसका सही उत्तर है वह है जब बच्चे उस काम को में शामिल होते हैं जिसमें उन्हें आनंद आता है। तो आपने इस प्रश्नोत्तरी मॉड्यूल नंबर तीन की जो बच्चों की सीखने की प्रक्रिया को समझना, बच्चे कैसे सीखते हैं, इसकी प्रश्नोत्तरी के हमने यहाँ पर चालीस प्रश्नों को डिस्कस किया है। आशा है सभी प्रश्नों के उत्तर आपको मिल गए होंगे और आप अपनी प्रश्नोत्तरी को अच्छे से पूरा कर पाएंगे। और मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि जो ट्रेनिंग के मॉड्यूल्स हैं उन्हें आप पूरा पढ़कर अच्छे से समझें और तब प्रश्नोत्तरी को करें। साथ साथ अगर इस वीडियो से संबंधित कोई भी सुझाव है या इस तरीके की और वीडियोज़ को देखने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें और आगे भी जो ट्रेनिंग्स के मॉड्यूल आने वाले हैं उनकी जो प्रश्नोत्तरी है उनको भी हम इसी चैनल के माध्यम से आप तक लाते रहेंगे। साथ ही साथ अध्यापकों से संबंधित जो भी और Informative Videos हैं उनको भी हम इस चैनल के माध्यम से आप तक लाते रहेंगे। इसीलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ जो बेल का आइकन है उसे दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें ताकि नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए और वीडियो आपसे छूट ना जाए। तो इसी आशा के साथ कि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, वीडियो को लाइक कर दिया होगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दिया होगा। हम आपसे विदा लेते हैं और मिलते हैं फिर किसी ऐसी ही Informative Video के साथ। तब तक के लिए thank you and have a nice day.